डिस्क्राइब करेंगे कि बच्चे बोल रहे हैं कि सर बता दीजिए कि सेकंड काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी। ओके, तो छत्तीसगढ़ की सेकंड काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी होगी और उसके अलावे उसके अलावा और भी बता देते हैं आपको कि सेकंड काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी। जिनको अगर फर्स्ट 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 काउंसलिंग में जिनको कॉलेज पसंद नहीं आया वे अपग्रेड कैसे करें, सारी जानकारी देंगे, तो आप लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। साथ ही साथ आ, आ, सब B S C nursing G N M का सबका जानकारी देंगे, दोनों का। बाबू सबसे पहले ये आप लोग बता दें कि आप लोग देख सकते हो कि सबसे पहले तो हम इस पे जाएंगे कि आपका 22 से लेकर 22 से लेकर याद रखिएगा 22 से लेकर 27 के बीच आप एडमिशन करवा सकते हो फर्स्ट राउंड की। ओके, तो ये किस क्या क्या चीज़ का आपका बीएससी नर्सिंग आपका जीएनएम 22 से लेकर 27 के बीच आप एडमिशन करा सकते हो। अब बचता है कि सेकेंड जो देखिए आपकी सेकेंड जो आपका तो आपकी जो सेकेंड जो काउंसलिंग होगी वो आपका उसकी अलॉटमेंट लिस्ट आएगी आपका उनतीस से लेकर दो नौ के बीच आपकी आपकी अलॉटमेंट लिस्ट आपकी आने वाली है, ठीक है। दो उनतीस से बीच दो के बीच आपको कभी दे दे सकता है, ठीक है। लेकिन उसमें एक पेज ये भी फर्स्ट हम आपको दिखा देते हैं कि टोटल जो सीट है यहाँ पे यहाँ पे टोटल जो सीट है आपकी छः हज़ार नौ सौ आपका छः हज़ार आठ सौ लिखा है, छः हज़ार आठ सौ सीट है। ओके, तो टोटल सीट कितनी है आपकी छः हज़ार आठ सौ तेरह सीट है, जिसमें से केवल आपका अड़तालीस सौ अंठानवे बच्चों ने ही क्या किया आपका रजिस्ट्रेशन कराया है, ठीक है। तो अभी भी और भी अभी भी इसके तरफ से यहाँ पे अगर आप लोग देख सकते हो आपका यहाँ पे अगर जीएनएम की बात कर ले तो सत्रह सौ पचहत्तर सीट है, पंद्रह सौ बच्चे ने आपका काउंसलिंग कराया है। ओके, तो आपका यहाँ पे हम आपको बता दें कि इसके लिए इसी कारण से इसी कारण से हो सकता है मे बी कि देखिए चूंकि अगर अगर ये काउंसलिंग आपका सेकंड काउंसलिंग अगर कराते हैं तो सेकंड काउंसलिंग अगर ये आपका कराते हैं, देखिए यहाँ पे क्योंकि आपकी छः हज़ार आठ सौ आपकी तेरह सीट है और अड़तालीस सौ बच्चों ने ही आवेदन किया है, तो ये ये फिक्स है कि आपका ये सेकंड काउंसलिंग आपको ये करवाएंगे। तो सेकंड काउंसलिंग ये करवाएंगे, तो जो बच्चे पहले से काउंसलिंग कर लिए उनको काउंसलिंग करने की आवश्यकता नहीं है। ओके, और जो बच्चे नहीं कर पाए हैं उनके लिए सेकंड काउंसलिंग में मौका दिया जाएगा, ठीक है, अगर इस पेपर के हिसाब से चले तो, ठीक है। तो जीएनएम में भी आपको एक मौका दिया जाएगा, बीएससी नर्सिंग में भी आपका उसमें भी आपको मौका दिया जाएगा। तो वे जो बच्चे काउंसलिंग पार्टिसिपेट कर चुके हैं उनको नहीं दिया जाएगा, जो बच्चे नए हैं उनके लिए दिया जाएगा, ठीक है। ये आपका कंफ्यूजन दूर कर दिए। अब ये दोनों का मिलाकर अब जो पहले से काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए हैं फर्स्ट राउंड में अभी, और जो आपका नया करेंगे मतलब जो न्यू बच्चे के लिए, वो मिलाकर आपकी न्यू लिस्ट आपकी आएगी, ठीक है। हम आपको एक इतना क्लियर कर दिए। और साथ ही साथ जो पहले से काउंसलिंग पार्टिसिपेट कर दिए उनको आपका दोबारा काउंसलिंग पार्टिसिपेट करने के लिए कोई पैसा नहीं लेगा, कोई कुछ नहीं लेगा, उसी पे आपका सीट अलॉटमेंट होगा। हाँ, जो बच्चे नए जो पहले फर्स्ट राउंड में छूट गए उन बच्चों को आपको पैसा क्या होगा, आपको पेमेंट करना पड़ेगा उनको आपको, मेरे ख्याल से अगर ऐसा करते हैं तो आपको क्लियर, आपको डेटा क्लियर कर दिए, ठीक है। तो ऐसा अगर करते हैं ऐसा करते हैं तो हम आपको नोटिफाई कर देंगे। ओके, आपका सारा क्लियर दूर कर दीजिए। अगर आपका ये सेकंड काउंसलिंग अगर आपका स्टार्ट नहीं, कहाँ पे अगर आप काउंसलिंग स्टार्ट नहीं करवाते हैं तो आपकी जो काउंसलिंग आपकी अलॉटमेंट लिस्ट आपकी आ जाएगी आपकी, या आपकी सेकंड अलॉटमेंट लिस्ट आपकी उनतीस से लेकर आपकी दो के बीच आपकी अलॉटमेंट लिस्ट आपकी आ जाएगी, ठीक है। देखिए आगे होता क्या है। साथ ही साथ आपको कन्फ्यूजन दूर कर दिए। अब आप लोग का बता दिए, अब आप लोग बोलोगे सर ये बता दीजिए कि जिसको फर्स्ट राउंड में कॉलेज पसंद नहीं है उसका क्या उपाय है और ये स्क्रूटनी क्या लिख रहा है। तो चलिए हम आपको बता देते हैं जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज पसंद नहीं उनको क्या उपाय है। ओके, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अगर आपको सेकंड, अगर आपको सेकंड आपको और राउंड में पार्टिसिपेट करना है, अगर आपको फर्स्ट अगर कॉलेज में आपको फर्स्ट राउंड में आपको पसंद नहीं है या आपको गवर्नमेंट के लिए आप आगे ट्राई कर सकते हो, तो मैं आपको यहाँ आपको यहाँ पे बता दें कि आपको गवर्नमेंट हो या आपको प्राइवेट हो, आपको क्या करना होगा, अगर आप सेकंड राउंड में जाना चाहते हो तो आपको स्क्रूटनी कराना होगा। याद रहे स्क्रूटनी का मतलब होता है आपके जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हो गए, आपको जिस कॉलेज में अलॉट हुआ है वहाँ पर जाके आप लोग अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए, ठीक है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर जाइए, वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए, ठीक है। और आपको स्क्रूटनी करवाना होगा, वेरिफिकेशन करवाना होगा और उसके पश्चात आपको एक रिसिप्ट मिलेगा, ठीक है। उसका ऑनलाइन एडमिशन का अगर आप एडमिशन लेते हो तो आपको रिसिप्ट मिलेगा, तो यानी स्क्रूटनी का मतलब आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको हर हाल में कराना जाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे बाबू आप लोग देख सकते हो ये काउंसलिंग की ये प्रक्रिया कि आपको स्क्रूटनी कराना होगा और काउंसलिंग प्रक्रिया में बने रहने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पे बने रहने के लिए आपको सूची में पाठ्यक्रम में वहीं द्वितीय चरण में सीट अलॉटमेंट किया जाएगा, आपको बता रहा है, लेकिन फिर भी हम आपको बता रहे हैं प्रथम जो प्रथम चरण है जो आपके फर्स्ट राउंड अभी आपको अलॉट अलॉटमेंट हुए हैं और उसमें उपस्थित छात्र जो अपग्रेडेशन का विकल्प भरेंगे केवल वही सेकंड काउंसलिंग में जा सकते हैं। याद ये रहे कि अगर आप लोग सारे के सारे बच्चे जो आपका सीट अलॉटमेंट हुआ है वहाँ पे अपना जाओ, वहाँ पे बोलो कि हमको सर अपग्रेडेशन का हमको फॉर्म भर, भरना है, आप मेरा डॉक्यूमेंट चेक कर लीजिए, हमको अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल करना है। कॉलेज आपको मिला है, अगर आपको फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज मिला है आपको पसंद नहीं है, अगर आपको सेकंड में राउंड में जाना है तो आपको जिस कॉलेज में आपको अलॉट हुआ है आपको उस कॉलेज में जाइए और साथ ही साथ वहाँ पे एक अपग्रेडेशन का एक फॉर्म फिल होगा, आपको अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल कीजिए। साथ ही साथ आपको ऑनलाइन भी आपको दी जाती है अपग्रेड करने के लिए, तो आपको अपग्रेडेशन का जो अपग्रेडेशन अपग्रेडेशन का वहाँ पे जाके अपने कॉलेज से मिली, अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल कीजिए, वो जैसा बताएंगे वैसा कीजिए। और अपग्रेडेशन के बाद ही जो इस बच्चे अपग्रेड करेंगे उन्हीं बच्चे का आपका अपग्रेड करेंगे। और देखिए अपग्रेडेशन प्रक्रिया में जिस आवेदक को अपग्रेड करना है विषय और संस्था आवंटित की जाती है तो प्रथम सीट आपकी खाली हो जाएगी। यानी इसका मतलब क्या समझे, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप अपने कॉलेज में जाओ, अपना कॉलेज वहाँ पर अपग्रेडेशन फिर स्क्रूटनी कराओ, ये स्क्रूटनी का मतलब होता है कि सारा डॉक्यूमेंट्स आपका चेक होगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाइएगा, डॉक्यूमेंट्स आपका चेक होगा वहाँ पे आपका, और जैसे ही वहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल करना, जैसे बताएंगे वैसे कर देना, उसी बच्चे को आपको क्या होगा, आपका सेकंड में आपकी न्यू सीट अलॉटमेंट हो हो जाएगी। और जैसे ही आपको न्यू सीट अलॉटमेंट होगी आपकी पहले वाली सीट आपकी जो खाली हो जाएगी, ठीक है, जो आपको पहले अलॉट वो दूसरा बच्चा को मिल जाएगा।
ओके, और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अगले अभ्यर्थी को आवंटित और दूसरे बच्चे को दे दी जाती है। पूर्व में प्रथम काउंसलिंग की आवंटित सीट और विषय के संस्था में बने नहीं रह सकते, ठीक है। ये आपको देख, पहले की सीट आपकी खाली हो जाएगी। तो इस प्रकार आप लोग देख सकते हो कि अगर गवर्नमेंट कॉलेज में प्रवेशित, गवर्नमेंट कॉलेज में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अगर गवर्नमेंट कॉलेज में, गवर्नमेंट कॉलेज में प्रवेशित, मान लीजिए आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया और अपने सेकंड काउंसलिंग के लिए हेतु आपने पार्टिसिपेट किया, तो आपकी पहले की सीट तो आपकी क्या हो जाती है, आपकी अंतिम तिथि पूर्व सीट या पहले की सीट हट जाती है पहले के। और साथ ही साथ, और साथ ही साथ यहाँ पे और जमा की गई शुल्क या आदेशी का शुल्क आपकी प्रशिक्षण शुल्क दस प्रतिशत काट शेष राशि अभ्यर्थी को लौटा दी जाएगी, किंतु शासकीय नर्सिंग कॉलेज का सीट त्याग करने पर आगामी प्रवेश प्रक्रिया में आप अपात्र हो जाते हो। यानी मेरे कहने का मतलब आपको जब एक बार गवर्नमेंट सीट मिल गया तो आपको तो भाई हर हाल में पढ़ना है। अगर आपने इधर उधर किया तो आप लोग देख सकते हो कि गवर्नमेंट कॉलेज इधर उधर छोड़ छाड़ किए तो आगे आने वाले में आप अपात्र कर दिया जाएगा। यही तो है। देखिए यहाँ पे आपको दिया गया कि सेकंड काउंसलिंग में भी ऑनलाइन प्रक्रिया होगी वैसे ही। आ, तो यहाँ पे और आपको अब, अब, अब जिसने प्रथम काउंसलिंग से जो अपने आ, सारा डॉक्यूमेंट्स अपना चेक चेक करा लिए हैं, साथ ही साथ जो अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल किए हैं, अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल किए हैं वहाँ पे अगर आप चाहते हो कि हम न्यू कॉलेज में जाए तो मतलब तीसरा फर्स्ट काउंसलिंग छोड़कर उन बच्चे को आपका अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल करना होगा। साथ ही साथ यहाँ पे तो कह रहा है कि प्रथम चरण में काउंसलिंग में आवंटन हेतु जो आपने पहले अपग्रेडेशन का फॉर्म विकल्प भरा होगा वहीं बच्चे आपका सेकंड काउंसलिंग आप अपग्रेड कर सकते हैं। ये आपका उस बच्चे के लिए जिसको कॉलेज अलॉट हो गया और बच्चा अपना सीट नहीं लेना चाहते उस फंक्शन के लिए। और जिस बच्चे को आपका सीट अलॉटमेंट हुआ ही नहीं फर्स्ट राउंड में, वो अपना वो अपना उसके लिए आपको यहाँ पे बता दे, उसको आपकी सेकंड में यहाँ पे उसको आपको बता दे, वो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको लिखा हुआ है कि प्रवेश पूर्व से पंजीकृत जो पहले से आप रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, जिनको सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ है, वो भी आपका सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, उनको भी सेकंड काउंसलिंग में सीट मौका दिया जाएगा। याद रहे, हम आपको आइएगा रिपीट आपको बता दे रहे हैं कि जिन बच्चों का आपको कॉलेज पसंद नहीं है, वे अपने वहाँ पे कॉलेज में जहाँ पे उनको कॉलेज अलर्ट हुआ है वहाँ पे एक अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल करें, वो जैसा बताएंगे आप अगर वैसा करोगे तभी आप सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाओगे। साथ ही साथ और ये तो आपका जिस बच्चे बच्चे को अलॉट हुआ है उसके लिए, जिस बच्चे का अपने रजिस्ट्रेशन किया फर्स्ट राउंड में, अगर आपको कोई सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ, अनावंटित मतलब सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ, उस बच्चे को भी आपको सेकंड काउंसलिंग में आपको सीट अलॉटमेंट होगा, वह टेंशन मत ले, उनको कुछ करने की आवश्यकता यहाँ पे उन्होंने दिया है कि आपका नहीं है, अनावंटित उनको भी कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ देख सकते हो कि प्रथम ऑनलाइन काउंसलिंग के उपरांत प्रवेशित छात्र केवल द्वितीय काउंसलिंग में अपग्रेडेशन के पात्र होंगे, यानी जिनको आवंटन हो गया है उनको सेकंड काउंसलिंग में जाना है तो भाई आपको हर हाल में अपग्रेडेशन करना होगा। जिनको आवंटन नहीं हुआ है उनको तो खैर कोई दिक्कत नहीं, उनको तो ऑटोमेटिक वो सेकंड सेकंड काउंसलिंग में वो लोग चले गए। साथ ही साथ सेकंड काउंसलिंग उपरांत अगर छात्र अगर आप फिर मान लीजिए कि आपको फर्स्ट राउंड में मिला, आपने कॉलेज छोड़ दिया, आपने अपग्रेड करवा ली और आपको सेकंड आपको काउंसलिंग में आपको मिल गया। अब आप सोचते हो कि सेकंड काउंसलिंग में भी जो मिला आ, आ, इसको हम क्या करें, अब इसको भी छोड़ दें, हम थर्ड राउंड में चल जाए, तो बाबू ऐसा बार बार आपका आ, मौका नहीं दिया जाएगा, आपको सेकंड काउंसलिंग तक ही आपको अपग्रेड कर सकते हो। साथ ही साथ आप कर, नहीं कर सकते हो। और यहाँ पे आपको दिया है कि यहाँ पे और द्वितीय काउंसलिंग से प्रवेशित अभ्यर्थी संस्था में द्वितीय काउंसलिंग आवंटन के पश्चात जो भी हो गया आपका वहाँ पे, अगर आप अगर सेकंड काउंसलिंग में आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है, अगर आप छोड़ते हो तो आपको तो भाई बॉन्ड देना पड़ेगा। साथ ही साथ सेकंड काउंसलिंग अगर आपकी खत्म हो जाती है तो जो बची खुची सीट है तो आपकी एक लास्ट मॉपअप राउंड भी होती है, वो भी ऑनलाइन या ऑफलाइन आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो यही सब तो है। तो और आपका यही है, आप सेकंड काउंसलिंग के बाद आप हर हाल में आपको अगर आप सीट छोड़ते हो तो आपको वहाँ पे आपको पैसा देने पड़ेंगे आपको बॉन्ड तरीके के रूप में, ठीक है। और फर्स्ट काउंसलिंग में अगर आप छोड़ते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और मॉपअप राउंड जो होती है तो लास्ट में होती है। तो आपने क्या समझा, आपने यही समझा ओके बच्चों, तो आपने यही समझा कि आप लोग अपना अगर आपको सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है तो अपना देखिए स्क्रूटनी करवाइए अपना सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का, जाके जिस कॉलेज में आपको अलॉटेड हुआ है, और आप स्क्रूटनी करा सकते हो आप लोग सत्ताईस तक, सत्ताईस तक यहाँ पे दिया आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स अप्रूव छब्बीस तक और कंप्लीट हर एडमिशन, एडमिशन होगा सत्ताईस तक, लेकिन आप स्क्रूटनी करा सकते हो छब्बीस तक। तो इधर से जाकर अपना स्क्रूटनी करा लीजिए। स्क्रूटनी कराने के बाद वहाँ पे एक अपग्रेडेशन का फॉर्म आपको मिलता होगा, आप लोग फिल कर दीजिएगा। जो फिल कर देंगे उन्हीं बच्चों को केवल आपको सेकंड काउंसलिंग में आपको पार्टिसिपेट करने को दिया जाएगा। और ऐसे जिन बच्चों का फर्स्ट काउंसलिंग में आपको नहीं सीट अलॉटमेंट आया है उन बच्चों का आपको कोई फी नहीं लगेगी। उन बच्चों का सेकंड काउंसलिंग का अपना सीट आपका अलॉटमेंट लिस्ट का अपना वेट करें, अलॉटमेंट लिस्ट का वेट करें। और साथ ही साथ जो फर्स्ट काउंसलिंग पार्टिसिपेट नहीं की हैं उनके लिए भी एक खुशखबरी है कि सेकंड काउंसलिंग, देखिए कि सेकंड काउंसलिंग अगर आप आता है कहीं फॉर्म फिल करने का, क्योंकि बहुत बच्चों ने आपका फॉर्म फिल नहीं किया, तो सेकंड काउंसलिंग के लिए अगर फॉर्म का ऑप्शन देते हैं तभी हम आपको बता देंगे। तो सारे बच्चे का डाउट क्लियर कर दें। अपग्रेडेशन वाला जाकर स्क्रूटनी करवाए, स्क्रूटनी कराने के बाद अगर जिन बच्चों को सेकंड काउंसलिंग पार्टिसिपेट जाना है फर्स्ट काउंसलिंग को छोड़कर, तो आपको वहाँ पर अपग्रेडेशन का फॉर्म फिल फिल कीजिए, वही बच्चे आपको क्या करेंगे, आपका सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। और आपको जिस कॉलेज में अलॉट हुआ है वहीं पर जाकर आपको ये सब काम कर लेना है, ठीक है। तो सेकंड काउंसलिंग जैसे ही स्टार्ट होती है या सेकंड काउंसलिंग का सीट अलॉटमेंट आता है, हम आपको जरूर नोटिफाई करेंगे। चैनल से जुड़े रहिए क्योंकि सबसे ऑथेंटिक, सबसे बेहतरीन कॉन्सेप्ट वाइज बता देते हैं। सारा का डाउट क्लियर, कोई भी दिक्कत हो कमेंट में बता सकते हो। बाय बच्चों, see you, best of luck.